नमस्कार, मैं हूं अमित पालित और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताएं, Uttarakhand विधानसभा में शक्ति परीक्षण की कार्रवाई शुरू हो गई है। इस वक्त विधानसभा की कार्रवाई चल रही है। पिछले आधे घंटे से कार्यवाही चल रही है। इस बीच शक्ति परीक्षण से पहले Congress को एक बड़ी राहत मिली है। बीएसपी प्रमुख Mayawati ने कहा है कि उनकी पार्टी Congress को समर्थन करेंगे। आपको बता दें कि Uttarakhand में बीएसपी के दो विधायक हैं जो अब Congress का समर्थन करने वाले हैं। तो बड़ी खबर आ रही है Uttarakhand से, जहां पर Floor Test शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि harish rawat को आज अपना बहुमत साबित करना है विधानसभा में। और जिस तरह से हम आंकड़े की अगर बात की जाए तो आंकड़ों में ऐसा लग रहा है फिलहाल कि harish rawat को दिक्कत नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अभी-अभी जो खबर आई है कि बीएसपी के दो जो विधायक हैं वो Congress को समर्थन करने जा रहे हैं। Uttarakhand में Floor Test शुरू हो चुका है। Supreme Court की निगरानी में यह Floor Test हो रहा है। सुरक्षा के कड़े इंतजाम है। विधानसभा के अंदर मोबाइल ले जाने की इजाजत नहीं है किसी भी विधायक को, और गाड़ी भी ले जाने की इजाजत नहीं, इजाजत नहीं दी गई है। सिर्फ और सिर्फ परमिशन मिला है Speaker को, जो कि गाड़ी लेके अंदर जा सकते हैं। Speaker की अध्यक्षता में यह पूरा Floor Test अभी शुरू हो रहा है। बीएसपी सुप्रीमो Mayawati ने Congress को समर्थन देने का ऐलान किया है। Uttarakhand में बीएसपी के दो विधायक हैं। इससे पहले बीजेपी ने Congress को एक झटका दिया था। Congress की विधायक रेखा आर्या ने Uttarakhand बीजेपी अध्यक्ष से मुलाकात की और उन्हीं के साथ विधानसभा पहुंची। तो यह झटका है Congress के लिए, लेकिन राहत की बात यह है कि Mayawati ने समर्थन की बात की है।
हमारे दोनों विधायक उधर असेंबली में पहुंच चुके हैं और हमारी पार्टी जो है देश में खास तौर से सांप्रदायिक ताकतों को कमज़ोर करने के लिए आप लोग हमारा स्टैंड अच्छी प्रकार से जानते हैं, तो हमारी पार्टी उधर Congress पार्टी के समर्थन में ही वोट देगी।
तो Uttarakhand में Floor Test शुरू हो चुका है और इस बारे में ज्यादा जानकारी के लिए हम रुख करते हैं हमारे संवाददाता देवेंद्र पराशर, जो कि विधानसभा के बाहर ही मौजूद है। देवेंद्र, फिलहाल अंदर क्या चल रहा है, कुछ जानकारी आपको मिली अभी?
तो अंदर अभी वोटिंग की प्रक्रिया चल रही है और क्योंकि Speaker ने प्रेजाइड कर रहे हैं और उसके बाद harish rawat ने ये प्रस्ताव रखा कि Supreme Court के निर्देशानुसार वो बहुमत के लिए अपना ये प्रस्ताव रख रहे हैं कि ये सदन उनमें विश्वास करता है। और उसके बाद एक एक करके जो उनके समर्थक विधायक हैं जो कि Speaker के दाईं तरफ बैठे हुए हैं वो एक एक करके अपना हाथ उठा रहे हैं कि कौन कौन से लोग harish rawat के समर्थन में हैं। इसके बाद फिर उस प्रस्ताव के विरोध में कौन कौन से हैं जो कि Speaker के बाईं तरफ लोग जो लोग बैठे हुए हैं बीजेपी के सांसद, उनकी बारी आएगी। और दो अधिकारी अंदर मौजूद हैं और Supreme Court के तरफ से जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं और एक और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी वो मौजूद हैं। वो सारी काउंटिंग को कर कर एक सीलबंद लिफाफे में भर के उसे Supreme Court को भेज देंगे और कल वहां Supreme Court उस लिफाफे को खुलवाएगा। फिलहाल अगर विधायकों के पहुंचने के लिहाज से आंकड़ों की तस्वीर को समझने की कोशिश करें तो ऐसा लग रहा है कि harish rawat के पक्ष में पलड़ा ज़्यादा मजबूत है, Congress के कुल 27 विधायक थे, जिसमें से एक रेखा आर्या आज बीजेपी अध्यक्ष अजय भट्ट के साथ विधानसभा पहुंची हुई हैं।
जी।
पहले उन्होंने उनसे मुलाकात किया और एक ही गाड़ी में वो विधानसभा आई। इस तो बच गए 26 विधायक, जबकि बीजेपी के निलंबित विधायक भीमलाल आर्या वो harish rawat खेमे में पहुंचे हुए थे, वो उन लोगों के साथ आए हैं। तो ये तो कुल मिलाकर सत्ताईस हुआ। सत्ताईस के अलावा जो पीडीएफ के छः विधायक हैं, इसमें से तीन इंडिपेंडेंट, एक यूकेडी, दो बीएसपी, ये छह विधायक भी कांग्रेसी खेमे के साथ यहाँ पहुंचे हुए हैं।
जी।
इसके अलावा एक नॉमिनेटेड एमएलए हैं गार्डनर, वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और अगर ज़रूरत पड़ी तो Speaker भी अपना वोट कर सकते हैं। तो इस तस्वीर के लिहाज से कुल पैंतालीस, पैंतीस विधायक दिख रहे हैं harish rawat के पक्ष में वोट जो कर सकते हैं। दूसरी तरफ बीजेपी के पास भीमलाल आर्या को माइनस कर दें तो 27 विधायक और एक रेखा आर्या को ऐड कर दें तो 28 विधायक। तो विधायकों के पहुंचने के लिहाज से तो तस्वीर ऐसी दिख रही है, लेकिन बीजेपी बार बार ये दावा कर रही है कि उसे अंतरात्मा की आवाज़ पर भरोसा है।
जी।
देखना होगा कि उसका ये दावा विधानसभा के फ्लोर पर कोई रंग दिखाता है या सिर्फ एक ख्याली पुलाव भर रह जाता है। जी
देवेंद्र, जैसे कि आप बता रहे हैं कि एक अंतरात्मा की बार बार जो बात आ रही है, तो कुछ मैच जैसा लग रहा है जैसे क्रिकेट में आखिरी बॉल तक सस्पेंस बरकरार रहता है, लेकिन उसकी तस्वीर जो आज सुबह सुबह देखने को मिली, जैसा कि आपने बताया रेखा आर्या बीजेपी के लोगों के साथ वहां पर पहुंची है, तो एक तरह से गुगली है एक Congress के लिए, लेकिन फिर से एक और गुगली आती है बीएसपी की तरफ से। तो ऐसे में जो वहां पर जो पूरा मैच जो चल रहा है उसका कुछ आभास मिल पा रहा है कि अंदर किस तरह का गेम होने जा रहा है?
देखिए, अंदर क्योंकि फ़ोन तक मना कर दिया गया है और किसी भी अवांछित व्यक्ति को अंदर प्रवेश की इजाज़त नहीं थी। जितने विधायक थे उनकी गाड़ियों को भी विधानसभा के गेट पर ही रोक दिया गया और वहां से मोबाइल फ़ोन जमा करा के उन्हें पैदल अंदर भेजा गया है। तो ऐसी स्थिति में कोई संपर्क लाजमी तौर पर नहीं हो पा रहा है, किसी सूत्र के मार्फत भी बात नहीं हो पा रही है। लेकिन जो विधानसभा अध्यक्ष से जो बातचीत हुई थी उसमें जो पूरा ब्यौरा था वो इस प्रकार का था और उस लिहाज से बताया जा सकता है कि ऐसी ही कहानी अंदर चल रही है।
जी।
लेकिन आ, कोई नाटकीय घटनाक्रम हो रहा है या नहीं यह देखना होगा। हालांकि उसकी उम्मीद कम जताई जा रही है। अंतिम क्षणों में इस प्रकार से कोई बहुत ज्यादा नाटकीय घटनाक्रम हो जाए इस बात की संभावना और कोई कारण भी बहुत ज्यादा नजर नहीं आ रहा है।
जी। यानी कि अभी इस पूरे मैच का रिजल्ट क्या होता है उसके लिए हमको थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया देवेंद्र आपका ये पूरी जानकारी देने के लिए।